जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Jan Seva Kendra Varanasi में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं dsssb के new recruitment, senior personal assistant and personal assistant and junior judicial assistant के online form fill up process के बारे में। दोस्तों फॉर्म को कैसे फिल करना है आपको step by step live form fill करके दिखाएंगे ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती ना हो। उसके पर दोस्तों कुछ जरूरी बिंदुओं पर ध्यान देंगे, जैसे कि इसके नोटिफिकेशन पे। तो दोस्तों ये है इसका नोटिफिकेशन, आप इसको इसके ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ देखेंगे आप कि इंपॉर्टेंट डेट दिया हुआ है कि 18 जनवरी 2024 से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो गई है, जो कि 8 फरवरी 2024 के रात के 11 बजे तक चलेगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ से स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे पोस्ट का नाम दिख जाएगा, जैसे senior personal assistant, personal assistant and junior judicial assistant. यहाँ तीन पोस्ट निकाली गई है। अब देखेंगे यहाँ पोस्ट नेम दिया हुआ है सीनियर पर्सनल असिस्टेंट। यहाँ पे नेम ऑफ डिपार्टमेंट में देखेंगे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट, यानी कि जिला एवं सत्र न्यायालय में ये पोस्ट निकाली गई है। यहाँ पे पे लेवल देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सीटें को देख सकते हैं, कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, टोटल इकतालीस सीट है इसमें। ठीक है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ देखेंगे पर्सनल असिस्टेंट दिया हुआ है, ये भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही है। यहाँ पे लेवल सात लेवल का है। उसके बाद general, OBC, SC, ST, EWS, total यहाँ पे सीटें देख सकते हैं आप। टोटल आपका यहाँ पे तीन सौ सड़सठ सीट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप स्क्रॉल करके देख सकते हैं पोस्ट का नाम किस डिपार्टमेंट में निकाला गया है और कितनी कितनी सीटें हैं। जैसे यहाँ पे जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट का है, यहाँ पे पाँच सौ छियालीस टोटल पोस्ट है। कुल मिला के नौ सौ नब्बे पोस्ट के लिए निकाला गया है रिक्रूटमेंट। स्क्रॉल करते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इसके क्वालिफिकेशन के लिए। तो स्क्रॉल करके जब आगे बढ़ेंगे तो आपको ऐसा मिलेगा देखने को। यहाँ देखेंगे senior personal assistant and personal assistant post code यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन में तो ग्रेजुएशन, ग्रेजुएट विथ दिया हुआ है, यानी कि आपका ग्रेजुएशन पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से। साथ में आपका एक सौ दस word per minute short hand होना चाहिए और चालीस वर्ड पर मिनट आपका टाइपिंग होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि इसेंशियल क्वालिफिकेशन में क्या क्या है। ग्रेजुएशन जितने भी इसमें सीटें हैं सभी के लिए ग्रेजुएशन मांगा गया है, किसी भी स्ट्रीम से हो आप तो एलिजिबल रहेंगे। इस प्रकार से दोस्तों आप देख लेंगे यहाँ पे आयु कितना है यहाँ पे दिया हुआ है। स्क्रॉल करके आप जो है अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे क्या क्या है, क्योंकि मैं पूरा पढ़ूंगा दोस्तों तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप पढ़ सकते हैं और इसेंशियल क्वालिफिकेशन देख सकते हैं किसके लिए क्या क्या योग्यता मांगी गई है। तो ठीक है दोस्तों, अधिक देर न करते हुए चलते हैं फॉर्म फिलअप प्रोसेस पे लेके। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपके एक सब्सक्राइब से मुझे काफ़ी खुशी मिलेगी। तो शुरू करते हैं वीडियो को।
दोस्तों फॉर्म फिलअप के लिए आ जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे देखेंगे D S S B online dot N I C dot in की वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन। यदि आप एक बार भी dsssb का फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं, कभी भी फॉर्म को फिल नहीं किए हैं, तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहाँ क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन के बाद आप साइन इन करेंगे। चलिए मैं रजिस्ट्रेशन करके दिखाता हूँ रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। यहाँ देखेंगे फॉर्म इस प्रकार से खुल जाएगा रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट में अपना नाम लिखेंगे, री इंटर में अपना दोबारा से नाम को फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद देखेंगे री इंटर डी ओ बी दिया हुआ है, दोबारा से डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों दो दो बार सभी चीज़ फिल करना है, जैसे हाई स्कूल का यहाँ पे रोल नंबर को देंगे, उसके बाद re enter roll number of high school यहाँ पे दोबारा से एंटर करेंगे। अब देखेंगे ईयर ऑफ पासिंग में तो हाई स्कूल आप कब पास किए हैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे आप, दिया हुआ है। दो दो बार इसमें देखेंगे तो सबको फिल करना है, छोड़ना नहीं है किसी को भी। री एंटर यहाँ पे दोबारा री एंटर करना पड़ेगा कब पास किए हैं। उसके बाद सिलेक्ट जेंडर के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना जेंडर चूज़ कर लेंगे। यहाँ से देखेंगे री सिलेक्ट जेंडर, दोबारा जेंडर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ आपका नेशनलिटी पहले से लिखा रहेगा। फादर्स नेम के ऑप्शन में पिताजी का नाम लिख देंगे। री इंटर फादर्स नेम में दोबारा से पिताजी का नाम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ मदर्स नेम का ऑप्शन है, तो मदर्स नेम में माता जी का नाम लिखेंगे। उसके बाद री इंटर मदर्स नेम में दोबारा से माता जी का नाम को फिल कर देंगे। स्पाउस नेम में यहाँ पे जो शादीशुदा महिलाएं हैं वो अपने पति का नाम देंगे यहाँ स्पाउस नेम में। उसके बाद री इंटर स्पाउस नेम में दोबारा से नाम को फिल कर देंगी। ठीक है, यहाँ आप देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे आप। री इंटर मोबाइल नंबर, दोबारा से उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे एंटर करना होगा। ईमेल आईडी दिया है, ईमेल आईडी को फिल करेंगे। री इंटर ईमेल आईडी में दोबारा से ईमेल आईडी को फिल करेंगे। अब देखेंगे इंटर ओटीपी है, तो यहाँ पे आप इंटर मोबाइल ओटीपी में मोबाइल नंबर को फिल करेंगे। उसके बाद देखेंगे बगल में दिया हुआ है इंटर ईमेल ओटीपी में अपना ईमेल आईडी को फिल करेंगे। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे गेट ओटीपी दिया हुआ है, तो यहाँ पे गेट ओटीपी के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे। यहाँ पे ऑप्शन बन जाएगा ओटीपी फिल करने का, ओटीपी को फिल करके वेरीफाई कर लेंगे। अब देखेंगे यहाँ पूछेगा आपके पास आधार कार्ड है, तो यहाँ पे यस नो में जवाब देंगे। यस करेंगे तो यहाँ पे आधार कार्ड नंबर को एंटर करेंगे, दोबारा से आधार कार्ड नंबर को एंटर करना होगा। यहाँ पे name of the Aadhaar card में आपका नाम क्या है उस नाम को यहाँ फिल करेंगे। Re enter name as on Aadhaar में तो यहाँ पे दोबारा से नाम को अपना एंटर कर देंगे जो आधार कार्ड पे नाम होगा। पासवर्ड यहाँ पे बनाना है, पासवर्ड मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दे रहा हूँ, इस प्रकार का पासवर्ड जो है बना सकते हैं।
उसके बाद री इंटर पासवर्ड में दोबारा से जो है पासवर्ड को फिल कर देंगे। पासवर्ड को फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे अंडर ट्रैकिंग दिया हुआ है चेक बॉक्स, तो चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। उसके बाद प्रीव्यू करके चेक कर लेंगे सब सही है कि नहीं। उसके बाद यहाँ चेक डिक्लेरेशन चेक बॉक्स पे टिक करके सबमिट कर देंगे। सबमिट जैसा ही करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको लॉगिन करके फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। तो फिर से आप आ जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब देखेंगे यहाँ क्लिक टू साइन इन लिखा हुआ है, तो साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ को फिल कर देंगे। उसके बाद हाई स्कूल के रोल नंबर को यहाँ पे एंटर करना होगा और यहाँ कब पास किए हैं हाई स्कूल उसको फिल कर देंगे। पासिंग, पासिंग ईयर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पासवर्ड जो आप बनाए हैं उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल करेंगे। इस कैप्चा को यहाँ फिल करके साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही साइन इन करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ देखेंगे आपका नाम शो करेगा, माताजी का नाम, पिताजी का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब शो करेगा। अब अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेंट पे क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए, तो सिंपल इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। मैं इसको स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ इधर। अब देखिए यहाँ पे ऊपर दिया हुआ है senior personal assistant and personal assistant junior judicial assistant. तो यहाँ पे जिस फॉर्म के लिए भी आप अप्लाई करना चाहेंगे, यहाँ पे देखेंगे सौ रुपये का फीस शो कर रहा है। जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये है, एस सी एस टी और दिव्यांग और महिला कैंडिडेट के लिए जीरो पैसे फीस है। तो जिसके लिए भी आप एलिजिबल होंगे जिस पद के लिए, उसके सामने वाले अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे मैं जे जे के लिए अप्लाई करूँगा तो यहाँ पे अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे ही आप अप्लाई नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से शो करेगा, आपका डिटेल्स वगैरह शो करेगा, नाम वगैरह, मोबाइल नंबर, पिताजी का नाम, सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन शो करेगी, आ, साथ में आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह भी, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा सबसे पहले जो ऑप्शन है परमानेंट एड्रेस का। तो यहाँ पे आप अपना परमानेंट एड्रेस को फिल करेंगे। आपका जो भी एड्रेस होगा पूरा एड्रेस को यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे पिन कोड में अपने पिन कोड को एंटर कर देंगे, जो भी आपका पिन कोड होगा आपके क्षेत्र का। पिन कोड एंटर करने के बाद देखेंगे सेम चेक यहाँ पे दिया हुआ है, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो यही पता आपका ये बगल वाले कॉलम में ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा आपको, कैटेगरी पे क्लिक करके अपना कैटेगरी आप चूज़ करेंगे, जनरल है, ओबीसी, एससी, एसटी है या ईडब्ल्यूएस है। यदि मान लीजिए आप ओबीसी, एससी, एसटी या ईडब्ल्यूएस हैं तो मैं सेलेक्ट करके दिखा रहा हूँ। जैसे मैं एससी को सिलेक्ट करता हूँ, एससी को सिलेक्ट करेंगे और देखिए आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखिए यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर में अपना जाति प्रमाण पत्र का क्रमांक यहाँ पे एंटर कर देंगे। जो भी आपका नंबर होगा जाति प्रमाण पत्र क्रमांक नंबर, उसको एंटर करिएगा। आप देखेंगे यहाँ पे इशू डेट में किस तारीख को जारी किया गया है सर्टिफिकेट आपका कास्ट सर्टिफिकेट, उसको यहाँ से कैलेंडर के माध्यम से चूज़ करके मेंशन करेंगे।
यहाँ से चूज़ कर लेंगे आप अपने अकॉर्डिंग जो भी तारीख होगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे सर्टिफिकेट इशू स्टेट, तो किस स्टेट से जारी किया गया है अपने स्टेट को आप सिलेक्ट कर लेंगे जिस भी स्टेट से बना है। जैसे उत्तर प्रदेश से बना है तो मैं यहाँ पे यूपी चूज़ करूँगा, आपका जो होगा उसको चूज़ कर लीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी में सर्टिफिकेट कहाँ से जारी किया गया है तो उसका नाम लिखेंगे। जैसे कि जाति प्रमाण पत्र तहसीलदार जारी करते हैं तो यहाँ पे तहसीलदार लिख देंगे। उसके बाद अपने तहसील का नाम लिखेंगे और ज़िले का नाम लिख देंगे। इस प्रकार से तहसीलदार सदर वाराणसी जैसे मैं लिखा हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब देखिए यहाँ दिया हुआ है please check your eligibility from the advertisement में, तो यहाँ देखेंगे गवर्नमेंट सर्वेंट आप हैं, तीन साल सर्विस हो चुका है तो चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। एक्स सर्विस मैन आप होंगे तो यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। उसके बाद डिफरेंटली एबल होंगे तो चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, नहीं होंगे तो छोड़ दीजिएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे divided board of any agency, तो यहाँ पे यस नो में आपको जवाब देना होगा। उसके बाद डिक्लेरेशन चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। अब जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे यहाँ आ जाएंगे आप अपलोडिंग के सेक्शन पे। यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा आपको। फ़ोटो की जो साइज़ है वो आपका पोस्ट कार्ड साइज़ फ़ोटो होगा पाँच गुणे सात इंच का, और यहाँ पे पचास से लेके तीन सौ के बी के बीच का फ़ोटो रहेगा। अब दोस्तों फ़ोटो को जो रिसाइज करना है मैं पिक्सल में आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा स्क्रॉल करके इधर। अब देखेंगे यहाँ पे जो फ़ोटो की साइज़ है चार सौ पचास गुणे छः सौ बहत्तर पिक्सल में आपको अपलोड बनाना है फ़ोटो को। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे सिग्नेचर का ऑप्शन है, सिग्नेचर आपको अपलोड करना है एक सौ चालीस गुणे एक सौ दस पिक्सल में, जो कि चालीस के बी से नीचे का रहेगा इसकी साइज। उसके बाद यहाँ थंब इम्प्रेशन लगाना है, लेफ्ट थंब इम्प्रेशन, ये आपका एक सौ दस गुणे एक सौ चालीस पिक्सल में रहेगा, चालीस के बी के नीचे का। उसके बाद यहाँ पे राइट थंब इम्प्रेशन को अपलोड करेंगे और यहाँ ये भी आपका एक सौ दस गुणे एक सौ चालीस पिक्सल में रहेगा और चालीस के बी के नीचे का, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं अपना सब अपलोड कर चुका हूँ। अपलोड करने के बाद यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन आपको मिलेगा, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप क्लिक करेंगे देखिए आप आ जाएंगे अगले चरण पे। यहाँ देखेंगे दिया हुआ है list of department under combined examination, तो यहाँ पे देखेंगे डिपार्टमेंट नेम शो करेगा। जिस भी डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई करना चाहेंगे उसके चेक बॉक्स पे आपको टिक करना पड़ेगा। जैसे यहाँ देखिए जूनियर जुडिशियल दिल्ली कोर्ट का भी है और यहाँ पे फैमिली कोर्ट भी है। यहाँ पे सेंट्रल क्वालिफिकेशन वगैरह शो कर रहा है, तो उसके सामने आप चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा जिस जिसके लिए भी आप अप्लाई करना चाहेंगे। मैं ओनली फॉर जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो यदि आप मान लीजिए दोनों चाहें तो दोनों कर सकते हैं, नहीं तो आप सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। सेव एंड नेक्स्ट जैसे ही करेंगे आप आ जाएंगे अगले चरण पे। यहाँ देखेंगे select department to fill qualification, तो सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पे सिर्फ एक ही डिपार्टमेंट चूज़ किया था, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, सिलेक्ट करने के बाद देखेंगे आपके सामने थोड़ा सा वेट करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा पेज। आप देखिए यहाँ पे दिया हुआ है ग्रेजुएट प्लस टाइपिंग स्पीड आपका 40 वर्ड पर मिनट ऑन कंप्यूटर है, तो यहाँ पे गोला में चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। जैसे टिक करेंगे अब देखिए यहाँ पे आपको फिल करने के लिए आ जाएगा अपना एसेंशियल क्वालिफिकेशन। तो क्वालिफिकेशन में यहाँ पे सिलेक्ट एनी पे क्लिक करेंगे, ग्रेजुएट आपको ऑप्शन मिलेगा, ग्रेजुएट को सिलेक्ट कर लेंगे। डिसिप्लिन पे यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डिसिप्लिन आपका ग्रेजुएट शो करेगा, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे दिया हुआ है परसेंटेज, तो आपका जितना भी परसेंटेज था ग्रेजुएशन में अपने परसेंटेज को आप यहाँ पे फिल कर देंगे। परसेंटेज को फिल करने के बाद देखेंगे यहाँ पे स्टेट का ऑप्शन है, तो किस स्टेट से आप ग्रेजुएशन किए हैं अपने स्टेट को यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। जैसे मैं उत्तर प्रदेश चूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद देखेंगे यहाँ बोर्ड यूनिवर्सिटी में, तो आपके स्टेट में जितने जितने भी यूनिवर्सिटी होंगे सब यहाँ पे शो करेगा, अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। नहीं मिलेगा तो नीचे आएंगे तो वहाँ पे अदर्स का ऑप्शन है, अदर ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे सब स्टेट आपको यूनिवर्सिटी यहाँ पे मिल जाएगा आपके स्टेट वाइज। उसके बाद देखेंगे पासिंग ईयर में है, तो यहाँ पे पासिंग ईयर चूज़ करना है, मंथ को किस मंथ में पास किए हैं, तो यहाँ पे जो भी आपका मंथ होगा अपने मंथ को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ नीचे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके जिस ईयर में भी पासिंग आपका होगा उस ईयर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे सेलेक्ट हो चुका है पासिंग ईयर। उसके बाद देखेंगे इंसर्ट का ऑप्शन है, इंसर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे इंसर्ट के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे ये आपका जो है सेव हो जाएगा। अब देखिए यहाँ मेरा एक जो है क्वालिफिकेशन सेव हो गया। आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं और भी, नहीं तो यहाँ पे चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिएगा। उसके बाद चेक बॉक्स पे टिक करने के बाद do you want to finally save का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपल इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करेंगे ऐसा पॉपअप आएगा, यहाँ से ओके कर देंगे। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। अब जब आप नेक्स्ट करेंगे तो देखिए फिर से पेज लोडिंग लेगा। उसके बाद आपका प्रीव्यू शो करेगा, यहाँ से प्रीव्यू अपना पढ़ लेंगे, जितना भी आप फॉर्म फिल किए हैं सारी डिटेल यहाँ पे शो करेगा, आपका फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह जो भी फिल किए हैं सारी चीज़ें यहाँ पे शो करेगा। इसको आप पढ़ लीजिएगा अच्छे से एक बार, सब सही है कि नहीं। अगर मान लीजिए कुछ गलती होगा तो यहाँ पे एडिट पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं, फोटो वगैरह यहाँ से एडिट कर सकते हैं, यहाँ क्लिक एडिट क्वालिफिकेशन से क्वालिफिकेशन को एडिट कर सकते हैं। सब सही होगा तो डिक्लेरेशन चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, यहाँ चेक बॉक्स पे टिक करके फाइनल सबमिट फाइनल एप्लीकेशन पे क्लिक कर देंगे। अब जैसे क्लिक करेंगे ये आपका फॉर्म जो है देखिए यहाँ पे पॉपअप आएगा, your application is successfully submitted, तो यानी कि आपका फॉर्म कंप्लीट हो गया। यदि मान लीजिए आप जनरल या ओबीसी होते तो आपको अब यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आता, आप पेमेंट कर देते तो आपका फॉर्म जो है पेमेंट के बाद सक्सेसफुल हो जाता। और दोस्तों यहाँ पे देखेंगे प्रिंट एप्लीकेशन दिया हुआ है, एप्लीकेशन को प्रिंट करने के लिए प्रिंट एप्लीकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना प्रिंट आउट ले सकते हैं। क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से लोडिंग लेगा। आप देखेंगे सेलेक्ट पोस्ट अप्लाइड का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे क्लिक करके जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई किए हैं, या जैसे मैं यहाँ पे कई सारे पोस्ट के लिए अप्लाई किया हूँ जो पिछला वाला शो कर रहा है। अब यहाँ देखेंगे जूनियर जुडिशियल के लिए मैं अभी भी अप्लाई किया हूँ, तो सिंपल इसको यहाँ से सिलेक्ट करके प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर देंगे तो आपका फॉर्म प्रिंट हो जाएगा। तो आशा करूँगा दोस्तों वीडियो समझ में आई होगी तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ में सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।